मैं s.k.singh आप लोग का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel the vision classes में। हम इस वीडियो में सीखेंगे वर्ग निकालना, कि वर्ग कैसे निकलता है। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं कुछ ऐसा चीज़ बताऊंगा जिसे आप देखकर हैरान हो जाएंगे। तो देखिए, मैं शुरू में बताने जा रहा हूँ वर्ग निकालने के लिए कि वर्ग कैसे निकलता है। तो देखिए वर्ग कैसे निकलता है। जैसे कि कोई सा भी संख्या लीजिए, लास्ट में पाँच होना चाहिए, उस पर ये रूल फॉलो करेगा। तो देखते हैं, तो हमने यहाँ पर लिया पाँच ले लिया, तो पाँच का आज हम वर्ग निकालने के लिए सीखेंगे। तो पाँच का वर्ग सबको पता होगा कि कितना होता है, पच्चीस होता है, पच्चीस, ठीक है। तो पच्चीस होता है तो ये तो सबको पता है। और जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे, मतलब पाँच का लिए, फिर पंद्रह का लेंगे, फिर पच्चीस का लेंगे, पैंतीस का लेंगे, कैसे निकलता है एकदम आसान तरीके से आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो इसको मैं मिटा देता हूँ। अब देखिएगा, अब हम लेते हैं पंद्रह का। जैसे कि हमको निकालना है पंद्रह का, तो पंद्रह का हम वर्ग निकालेंगे। तो देखिएगा कैसे निकालते हैं। तो यहाँ पर कितना है, लास्ट में पाँच है कि नहीं है, पाँच है, तो हम पाँच का पहले वर्ग निकालेंगे। तो पाँच का हम वर्ग निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। अब देखिएगा इधर कितना है आपका, एक है, तो इसमें क्या करना है कि इधर वाला जो संख्या रहेगा उसको जितना रहेगा उतना से एक बढ़ा के आप गुना कर दीजिए इससे। तो यहाँ पर कितना है, वन है, तो वन है, तो यहाँ पर वन में एक बढ़ा दीजिए तो आपका कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो दो और वन से गुना कीजिएगा तो दो हो जाएगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा पंद्रह का ये मल्टी, पंद्रह का ये वर्ग है। आप निकालते हैं और हम आगे देखते हैं। आपको विश्वास नहीं होगा कि ये ट्रिक सिर्फ लास्ट में पाँच रहेगा तभी फॉलो होगा। तो देखिए, जैसे कि हमने ले लिया पच्चीस का वर्ग, पच्चीस का भी वर्ग निकालना है तो बहुत ही सिंपल और साधारण तरीके से मैं बता रहा हूँ। तो देखिएगा यहाँ पर कितना है आपका, पाँच है कि नहीं है, तो पाँच है तो पाँच का वर्ग निकालिए, तो पाँच का वर्ग कितना होता है पच्चीस, तो यहाँ पर पच्चीस हम लिख देंगे। इधर आपका कितना है दो है, तो दो से कितना में करना है, तो यहाँ पर दो है तो दो में एक बढ़ाना है, बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना है, तो दो में हम एक बढ़ाएंगे तो कितना हो जाएगा तीन, तो तीन और दो से गुना कीजिए तो तीन दूना छः, तो इसका वर्ग कितना हो गया छः सौ पच्चीस। यहाँ पर आपका हो गया आंसर। है कि नहीं आसान? अभी और देखते हैं, आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा कि ये मतलब और आगे जाएगा तो ऐसे बनेगा कि नहीं बनेगा, आंसर आएगा कि नहीं आएगा। तो देखिए, और हम इससे भारी भी लेते हैं, इसको मैं मिटा रहा हूँ। जैसे हमने लिया अभी पच्चीस का, अब लेते हैं पैंतीस का, पैंतीस का भी ऐसे निकलेगा। तो यहाँ पर हमने ले लिया पैंतीस, पैंतीस का वर्ग निकालना है, तो पैंतीस का वर्ग निकालने के लिए हमने क्या किया, अभी इससे जो पिछले वाला अंक लिए थे वैसे इसमें भी करना है। तो पहले हमको देखना है यहाँ पर कि पाँच है तो पाँच का Square निकाल लीजिए पच्चीस। अब कितना यहाँ पर है तीन है, तो तीन और एक बढ़ा के गुना कर दीजिए तो तीन एक चार हो जाएगा, तो चार और तीन से गुना कर देते हो, चार तिया बारह, आंसर। यही आपका आंसर है। इतना सिंपल तरीके से मैं बता रहा हूँ, ये छोटा सा भी बच्चा रहेगा उसको भी समझ में आ जाएगा। जैसे कि ले लीजिए आप पैंतालीस ले लीजिए, यहाँ पर मैंने ले लिया पैंतालीस, पैंतालीस का वर्ग निकालना है तो फिर वैसे निकालेंगे जैसे अभी निकाले हैं। तो देखिए यहाँ पर पैंतालीस है तो पहले हम क्या देखते हैं पाँच, पाँच का कितना होता है वर्ग पच्चीस, तो पच्चीस हम लिख देंगे। फिर कितना है चार है, तो चार और एक में बढ़ाना ना है, तो चार एक पाँच, तो पाँच में और चार से गुना कर दो तो पाँचों के बीस, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, और आपको विश्वास नहीं है तो फिर और आगे देखते हैं। अब देखिए अब हम लेते हैं पैंसठ का, तो यहाँ पर ले लीजिए पैंसठ, पैंसठ का Square भी निकालना है तो ये भी वैसे निकलेगा जैसे मैं अभी बताया हूँ। तो देखिए यहाँ पर क्या करना है आपको कि यहाँ पर पाँच है तो पाँच का आप पहले वर्ग निकाल लीजिए, तो पाँच का कितना होगा वर्ग पच्चीस, तो यहाँ पर पच्चीस लिख दीजिए। और यहाँ पर ये कितना है छः है, तो छः में एक बढ़ाएंगे तो सात हो जाएगा, तो सात में और छः से गुना करने पर कितना आ जाएगा तो सात छक्का बयालीस, तो बयालीस यहाँ पर आप लिख लीजिए। ठीक है, आसान है कि नहीं है? अब और आगे देख लीजिए, और लास्ट में मैं कुछ ऐसा चीज़ बताऊंगा जिसे आप देखकर हैरान हो जाएंगे, क्योंकि वे सिर्फ वही अंक पर काम करेगा जिस अंक को मैं बताऊंगा। तो देखते हैं, लास्ट तक इस वीडियो को देखिएगा, तभी लास्ट में मैं आप लोग को बताऊंगा कि वो अंक क्या था और कैसा था और क्या बताने वाला था। ठीक है, तो अभी देखते हैं हमने कितना का लिया, पैंसठ लिया। अब लेते हैं पचासी। तो यहाँ पर मैंने पचासी का ले लिया, तो पचासी का वर्ग निकालना है हमको। तो पचासी का मैं वर्ग निकालूंगा, तो यहाँ पर कितना है, पाँच है, तो पाँच का Square कितना होता है, पच्चीस। तो यहाँ पर पच्चीस लिख दीजिए। अब यहाँ पर कितना है, आठ है, आठ में एक बढ़ाना ना है, तो एक बढ़ाएंगे हम, तो कितना हो जाएगा, नौ, और नौ और आठ में गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, नौ अठे बहत्तर। तो यहाँ पर आप बहत्तर लिख लीजिए, आंसर आ गया आपका, ये हो गया आपका। अब अगला देखते हैं, जैसे कि हमने ले लिया कितना, पंचानवे, नाइन्टी फाइव। तो यहाँ पर मैंने ले लिया पंचानवे का वर्ग, तो पंचानवे का भी वर्ग वैसे निकलेगा जैसे मैं अभी बताया हूँ। तो देखिएगा, तो यहाँ पर कितना है, पाँच है कि नहीं है, तो पाँच है, तो पाँच को क्या करेंगे, वर्ग निकालेंगे। तो यहाँ पर पाँच का हम वर्ग निकालेंगे पच्चीस। यहाँ पर कितना है, नौ है, तो इसमें एक बढ़ाना ना हमको, तो एक बढ़ा देंगे, तो नौ में एक बढ़ाएंगे तो कितना होगा, दस। तो दस हो जाएगा, तो दस और नौ में गुना कर दीजिए, तो दनमा नब्बे, इतने ना आएगा। ये आपका आंसर हो गया, है कि नहीं आसान। अब मैं ये वर्ग तो आप लोग निकालना सीख गए होंगे कि कैसे निकलता है। अगर लास्ट में पाँच रहेगा तो आप ऐसे निकाल सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई परेशानी नहीं है। नहीं तो हम वह वाला बताने जा रहे हैं जो मैंने बोला था कि लास्ट तक ये वीडियो को देखिए, लास्ट में मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताऊंगा, तो ये अब मैं बताने जा रहा हूँ। और अभी जानते क्या है, वही Multiply करने का है, और वो जो मैं बताऊंगा वही अंक पे सिर्फ काम करेगा वह रूल। तो देखते हैं वह अंक कौन सा है। तो देखिए हमने लिया नौ नौ, ठीक है, गुना टू, यहाँ पर हमने ये वाला ले लिया अंक, ठीक है, निन्यानवे गुना टू। तो इसको एकदम आसान तरीके से हम सीखेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना नौ है, इधर दो है, तो इसमें और इसमें गुना कर देना, तो नौ दूना अठारह, तो थोड़ा सा ऐसे देखा अठारह लिख दो, ये कितना है, नौ है, तो यहाँ पर नौ लिख दीजिए, ये आपका आंसर हो गया।
ये सिर्फ नौ अंक वाला ही फॉलो करेगा। जैसे में आप नौ का अंक कितना भी ले लीजिए, निन्यानवे या फिर निन्यानवे हज़ार ले, निन्यानवे निन्यानवे निन्यानवे, मतलब नौ नौ कितना भी ले लीजिए, कितना भी बड़ा संख्या ले लीजिए, सिर्फ नौ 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 होना चाहिए। और वे एक बात और बताता हूँ, जो इधर वाला जो अंक रहेगा वो सिंगल रहना चाहिए, मतलब डबल नहीं होना चाहिए, सिंगल। सिंगल मतलब आप समझते हैं ना ये वो, हाँ। तो इसको मैं मिटा देता हूँ। अब देखते हैं कि यहाँ पर मैंने ले लिया थ्री गुने नौ नौ नौ, इतना हो गया। अब इसको आप और वे वाला रूल से फॉलो करेंगे, जो छोटा सा बच्चा बनाता है तो उसमें बहुत आपको टाइम लग जाएगा। पहले इससे नौ से फिर इसमें फिर इसमें गुना करेंगे, उतना काला माचा पेची करें, हम सीधा से बना देते हैं ना। तो यहाँ पर नौ है, इधर तीन है, तो इसमें और इसमें गुना कर दो ना, तो नौतिया सत्ताईस, तो यहाँ पर हम सत्ताईस लिख देंगे, इधर थोड़ा सा गैप दे के, यहाँ पर नौ है, इधर भी नौ है, तो यहाँ पर नौ, यहाँ पर नौ, ये आपका आंसर हो गया। है कि नहीं आसान? आपको भी समझ में आ रहा होगा, जो छोटा छोटा बच्चा उसको भी समझ में आ जाएगा। इतना तरीका से मैं बताइए करता हूँ। तो मैं इसको मिटा रहा हूँ, एकदम ध्यान से देखिएगा। दो तीन को और ले लेते हैं। जैसे कि देखिएगा यहाँ पर मैंने ले लिया चार गुने नौ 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 नौ, इतना भी ले लीजिए कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ नौ होना चाहिए और इधर आपका सिंगल होना चाहिए। ये बात को आप ध्यान रखिएगा। इधर नौ नौ जितना भी ले लीजिए और इधर संख्या आपका सिंगल होना चाहिए। तो हमने इतना ले लिया, तो इसमें और इसमें लास्ट वाला में यहाँ से और यहाँ, तो इसमें और इसमें हम गुना करेंगे, नौ में और चार में गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो नौ का पहाड़ा आपको आता ना है, हाँ, तो नौ का पहाड़ा पर चार बार, नौ चौके छत्तीस, छत्तीस आया कि नहीं आया, तो यहाँ पर आप छत्तीस ले लीजिए और थोड़ा सा गैप दे के, और यहाँ पर आपका कितना है वन टू थ्री फोर, मतलब जो आपका अंक दिया हुआ है नौ वो चार गो है, तो एक दो तीन चार है, तो यहाँ पर चार गो उतार लीजिए, एक दो तीन चार, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, और देखिएगा आप एक अंक और देख लेते हैं।
तीन चार गो लड़कन है ना खूब हंसी से बोल
देख लीजिए, जैसे कि मैंने ले लिया यहाँ पर पाँच गुने नौ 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 नौ, इतना बड़ा है। ये आप दिमाग में सोच रहे होंगे कि इतना बड़ा है, इतना आसानी से कैसे बन जाएगा, तो मैं आपके साथ हूँ, डरने का कोई बात नहीं है। जितना भी बड़ा दे दीजिए ना, मैं बना दूंगा ना। अरे हमारा वीडियो देखिएगा तो आप फटाफट Square निकालना गुना करना को आप मैं पिछले क्लास में बता ही दिया हूँ। यहाँ पर Square निकालना और गुना निकालना एकदम फटाफट निकालिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर कितना है, तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात, मतलब सात को आपको नौ दे दिया है। तो इतना इतना गुना करने पर बहुत आंसर आएगा। तो कुछ नहीं है, आसान तरीका है, देखिएगा। तो यहाँ पर यहाँ पर नौ, यहाँ पर पाँच है, तो इसमें और इसमें आप गुना करिए तो कितना आता है, तो नौ पचे पैंतालीस। तो यहाँ पर आप पैंतालीस लिख लीजिए। या अब ये देखना है कि आपको बचा है कितना नौ, तो ये गिन लीजिए और बाकी वहाँ पर जो रहेगा वो ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पर कितना आपको बच गया, एक दो तीन चार पाँच छः, छः नौ बच गया है ना। तो यहाँ पर one two three four five six, यही ना है, ये आपका आंसर है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।